नमस्कार दोस्तों मैं सौरब आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल परफेक्ट मोबाइल सल्यूसन पर दोस्तों यह जो हैंडसेट आफ मारे हाथ में देख रहे हैं यहां देखिए एसूस की ब्रैंडिंग है और दोस्तों मॉडल नमबर है एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ मॉडल नमबर है असूस जेन फोन मैक्स प्रो एम ओन ओके और दोस्तों डिवाइस हमारी अन है और डिवाइस में प्राबलम यह है दोस्तों कि डिवाइस हमारी गूगल एकाउंट लाख है यानि की एफार पी लाग है ठीक है मैं सिंपल यहां स्टार्ट बटन पे क्लिक कर और यहां दोस्तों एक चीज मैं आपको बता दूँ आप डिवाइस को किसी वाइफाई के थ्रू कनेक्ट करके रखें ठीक है यह देखिए आप उपर की तरफ देख सकते हैं मैंने पहले ही डिवाइस को किसी वाइफाई के थ्रू कनेक्ट किया हुगा ठीक है तो यह चीज दुस्तों device में problem ये थी कि device हमारी pin लग थी ओके और ये pin पता नहीं था और device को hard reset किया गया और hard reset करने के बाद आपको device का google account मालूम होना चाहिए ठीक है तो ये pin तो हमें पता नहीं है लेकिन जो second option आप देख सकते हैं उपर के तरफ use my google account instead ठीक है मैं simple इस option पर क्लिक करता हू तो जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया कि आपको device का google account मालूम होना चाहिए ठीक है तो finally आप थोड़ा सा wait करें और आप देखेंगे यहाँ पे display पे आएगा verify your account तो आपको device का google account मालूम होना चाहिए ये देखें दोस्तों verify your account तो यहाँ पे आपको device का google account मालूम होना च आसान ट्रिक बताऊंगा और बहुत आसानी से आप अपने Max Pro M1 का Google Account लाग यानि की FRP लाग रिमूब कर पाएंगे ओके तो इसके लिए हमको करना क्या होगा यहां से दोस्तों वीडियो आप बहुत ध्यान से देखेगा और प्लीज दोस्तों वीडियो का कोई भी स्टेप बिल्कुल Home Page पे बिल्कुल बैट ठीक है आपको इस पेज पे चले आना है और अब आपको करना क्या है अब simple दोस्तों यह जो लंग्वेज आप देख रहे हैं आपको लंग्वेज चेंज करना है ठीक है तो इसके लिए आप इस पे क्लिक करिए और यहां आपको दिखेगा हिंदी भारत यह देखिए ओके तो आप हिंदी भारत सालिक्ट कर लीजे यह देखिए लंग्वेज आपकी चेंज हो गई अब आपको करना क्या है अब simple यहां शुरू करें पे क्लिक करें ठीक है next आपको बिल्कुल उस पेज पे चले जाना है जहां verify your account बोल रहा था ठीक बिल्कुल उस पेज पे चले जाना है ओके यहां से don't copy करें यहां से google account ओके हमा गये verify your account वाले पेज पे तो आपको करना क्या है दोस्तों सबसे पहले आपको language change करना है device आपकी wifi के थुरू connect होनी चाहिए और उसके बाद आप चले आएंगे verify your account वाले पेज पे ओके अब यहां देखिए हिंदी लिखा है space वाली बटन, space के जश्ट बगल में आपको यह जो icon दिख रहा है इस icon पे आपको finger tap करके रखना ठीक है तो हम इस पे finger अपनी tap करके रखेंगे ठीक है तो कुछ second बाद आपको यह keyboard setting open हो जाएगी ठीक है आप देख सकते हैं और यहां देख सकते हैं दोस्तों यहां देखें बहुत सारी language आपको दिखाई देखी ठीक है तो आप बिल्कुल नीचे चलें आएं आएं नीचे ठीक है नीचे आएंगे तो यह देखिए अंग्रेजी लिखा हुआ है और इसके सामने एक arrow बना हुआ है ठीक है यह देखिए तो आप simple इस समस्य आप बताएं आपको simple इस पर क्लिक करना है और यहां पर आपको टाइप करना है यूज मोर्स कोड ठीक है तो यहां पर दोस्तों सबसे पहले आप language चेंज कर लें ठीक है language चेंज करने के लिए आप simple यह जो आइकन है इस आइकन पर क्लिक करें ठीक है तो यह देखिए आपके सामने एक YouTube की वीडियो दिखेगी तो आपको करना कहा है simple इस बीडियो को प्ले करेंगे तो कुछ सेकंड बाद वीडियो का title आपको दिखेगा यह देखिए यह रहा आपको simple इस title पे क्लिक कर देना है अब यहां दोस्तों क्या होगा आपके डिवाइस का जो default YouTube का application ह है वो open हो जाएगा ठीक है यह देखिए ओके आप वीडियो को यहां से पॉस्ट कर दें और इसे कुछी स्तरह नीचे कर लें ओके अब उपर की तरह भ्यान से देखे यह यह जो आइकन है इसे इसे सेट अप कर लें सिंपल इस ब्लू आइकन पे क्लिक करें नेक्स्ट नो थैंक्स ओके अब आपका ब्राउजर पूरी तरह से ओपन हो गया ठीक है अब आपको करना क्या अब सिंपल यहां एड्रेस बाक्स पे क्लिक करना है और यहां पे आपको टाइप करना है Google गूगल.com और इसे आप एंटर कर लें तो यहां दोस्तों आपके डिवाइस में गूगल का पेज ओपिन हो जाएगा ठीक है आप सिंपल इस सर्च बाक्स पे क्लिक करें और यहां पे आप टाइप करें वी एन रोम तो चलिए मैं टाइप करता हूँ वी एन रोम ओके यहां से आप सर्च कर लें ओके यह देखिए वी एन रोम मैंने सर्च किया और यह बहुत सारे रिजल्ट आपके सामने आ ठीक है तो बिल्कुल उपर की तरफ आपको यह पहली वेपसाइट पे क्लिक कर देना है ठीक है यह ओपन होगा यह देखिए वी एन रोम ओपन हो गया ठीक है और अब यहां दोस्तों आपको दो अप्लिकेशन डाउनलोड करने है ठीक है यहां से आप क्लिक कर दें इस पर ओके तो यहां दोस्तों आपको दो अप्लिकेशन डाउनलोड करना है ठीक है तो जो सबसे पहला अप्लिकेशन वो है Android 8, 9, 10 ठीक है ध्यान से देखिए ओके त तो इसको download करने के लिए आप simple इसपे click करें तो ये application आपका download होने लगेगा दोस्तों इन application का link मैं आपको description box में दे दूँगा वहाँ से आप बहुत इसली इसे download कर पाएंगे अब अगर आपको ये देखना हो कि आपका application download होके जा कहा रहा है तो simple इहाँ उपर की तरफ three dot है आप इसपे click करें उके उसके बाद ये देखे download लिखा हुआ है आप इसपे click करें तो आप देखेंगे दोस्तों ये दोनो application आपका यहाँ पे download हो रहा है ठीक है थोड़ा सा wait कर लें कभी कभी क्या होता दोस्तों ये देखें ये application बस यहाँ पे so कर रहा है ये download नहीं हो रहा है ठीक है तो आपको करना क्या होता है यहाँ से आप back जाएंगे और page को ऐसे एक बार refresh कर लेंगे ठीक है यहाँ से okay ठीक है तो आपका application download होने लगेगा ये problem face करनी पड़ती है हमारे बहुत सारे viewer है जो हमसे पूछते हैं कि application download नहीं हो रहा है तो इसका solution मैंने आपको बता दिया ठीक है अब simple फिर से आप यहाँ three dot पे click करें और उसके बाद download पे आएं तो आप देखेंगे यह आपका application successfully download हो चुका है ठीक है अब आपको करना क्या है अब simple आपको android 8 9 10 वाला application install करना है ठीक है तो इसके लिए आप simple application पे click करें यहाँ से setting ओके और यहाँ से permission आपको on करना है on कर दें back जाएं और simple यहाँ install करें पे click कर दें तो यह देखे google account manager आपका install होने लगा तो थोड़ा सा wait करें याद है दोस्तों सबसे पहले आपको google account manager install करना है ठीक है यह installation complete हो गया यहाँ से हम done कर देंगे अब जो second वाला application है frp bypass आपको इसे install करना है ठीक है तो application को install करने के लिए आप simple इससे click करें और यहाँ से install करें पे click कर दें ठीक है ये देखे FRP bypass आपका install हो रहा है और ये हो गया ठीक है अब आपको करना क्या है simple इस application को आपको यहां से open कर लेना है open करने के बाद कुछ इस type का interface आपके सामने आएगा ओके अब आपको करना क्या है उपर की तरफ ध्यां से देखिए three dot बना हुआ है आप इस पे क्लिक करें उसके बाद browse sign in पे क्लिक करें और यहां से okay अब यहां दोस्तों आप से ये google account sign in करने को बोलेगा ठीक है तो आप देख सकते हैं देखिए sign in करें अपने google account को ठीक है तो यहां पे आपके पास कोई भी working gmail id हो तो वो gmail id आप यहां डालके sign in कर लें ठीक है तो मैं अप पासवर्ड डालना होगा ओके मैंने अपना पासवर्ड एंटर कर दिया अब यहां से मैं next करूँगा और अब क्या होगा दोस्तों यह जो gmail id हमने डाली है इस device में successfully sign in हो जाएगी ठीक है यह देखिए sign in हो गई और जैसे ही sign in होगी automatically हमारी device बिल्कुल back चली आएगी ठीक यह देखिए device हमारी reboot हो गई ओके दोस्तों brand आप देख रहे हैं Asus और model नंबर है Asus Genphone Max Pro M1 और इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ Asus Genphone Max Pro M1 का FRP bypass करने का तरीका यानि कि Google account लाक रिमूब करने का तरीका और यह देखिए दोस्तों device हमारी reboot होने के बाद पूरी तरह से चालू हो चुकिए ठीक है और अब आपको करना क्या है यहां से आपको back जाना है back और आपको सबसे पहले यह language change कर लेनी है ठीक है तो यहां से हम language change कर लेते हैं जो default language है English वो हम कर लेंगे English India ठीक है क्योंकि हिंदी समझने में थोड़ी सी प्राबलम होती है इसलिए मैंने language change कर लिया ठीक है अब यहां simple हम start button पे click करेंगे next और यहां कुछ second wait करिए यहां से don't copy और यह देखें finally दोस्तों जो gmail id हमने इस device में signing की थी successful ही आप देख सकते हैं account added और वो gmail id इस device में add हो गई ठीक है अब हमको यहां से next करना होगा ओके more more accept next more more accept continue no thanks बस आपको simple android setup यह complete कर लेना है बहुत आसान है वीडियो को follow करें और यह setup complete करें यहां से दोस्तों आप चाहें तो face, finger या pattern apply कर सकते हैं लेकिन मैं इस option को यहां से skip करूँगा यहां simple no thanks पे click करूँगा और skip anyway ठीक है next done setup complete done और finally दोस्तों यह देखिए जैसे यह setup मैंने complete किया आप देख सकते हैं हमारी device पूरी तरह अनलाक हो गई अब देखिए यहां किसी भी type का locks हो नहीं कर रहा है और एक चीज़ दोस्तों यहां पे आप ध्यान दें जब आपकी device पूरी तरह से अनलाक हो जाए तो device को manual reset करना न भूले ठीक है device की setting में जाए और setting के बाद system system के बाद advance में आए और उसके बाद आपको यहां reset मिलेगा reset पे क्लिक करें erase all data इसपे क्लिक करें और reset phone erase everything तो device को manual reset जरूर कर लें क्योंकि इसने आपने कुछ extra application इस्टाल किये हैं जो आगे चलके आपको बहुत सारी problem create करेंगे तो मुझे उमीद है दोस्तों कि मेरी इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने device asus genphone max pro m1 का frp लाक्यानी की google account लगती है helpful लगती है तो प्लीज दोस्तों अपना प्यार और सपोर्ट हमारे चैनल के प्रती बनाए रखिए इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा सेयर करिए वीडियो को लाइक करिए और ऐसे ही interesting वीडियो के लिए आप हमारे YouTube चैनल को जरूर subscribe करिएगा बगल में जो बेला देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू थैंक यू सो मच